अक्सर हम सिर्फ और सिर्फ विचारों पर ही ध्यान देते हैं कि अच्छा विचार करना है और वही ज़रूरी है। लेकिन हम एक चीज पर ध्यार नहीं देते वो है हमारी भावनाएं। विचार बिना भावना के कुछ नहीं कर सकता। भावना वो इंधन है जिससे विचार एक रूप लेता है अगर आप कोई भी सकारात्मक विचार रख रहे हैं लेकिन आपके मन के अंदर एक अच्छी भावना नहीं है तो उस विचार में उतनी शक्ती नहीं आ सकती इसलिए हमें आज से ये प्रयास करना है कि हमारी भावनाएं बदले हमारी भावनाओं में हमेशा के लिए एक सकारात्मक उरजा रहे हम जब सोचे तो हमें एक तरह की खुशी, उमंग, उत्सहा भड़ जाए अगर आप ये कर सकेंगे तो जीवन में कुछ भी हासल करना आपके लिए मुश्किल नहीं रहेगा जरूरी है अपने आपको एक ऐसी सुखदाई स्थिती में रखना जिससे की दुनिया की सारी खुशाली आप तक आकरशित हो उसको हासल करने के लिए सबसे अच्छी प्रक्रिया है दिन भर शुक्र गुजार रहें दिन में कम से कम 51 प्रतिशत अपने मन खो अच्छे विचारों से भरे अच्छी स्थिती में रखें अपने आप जीवन का तराजू खुशी की तरफ पलटने लगेगा तो चलिए इसके लिए अब हम फिर से ध्यान करते हैं एक आराम दायक स्थिती में बैठ जाए खमर सीधी रखें आखें बंद कर लें चहरे पर एक मन सी मुस्कान ले आएं और अब एक लंबी गहरी सास लें और उसे अंदर ही रोक लें और अब धीरे धीरे उसे मूँ से छोड़ते जाएं और अपने शरीर को ढीला होने दे आराम दायक स्थिती में जाने दे शरीर को एक और लंबी गहरी सास भरें रोकें से और अब शरीर में मौजूद किसी भी तरह के तनाव को पिघलने दे शरीर से बाहर जाने दे एक और लंबी गहरी सास भरें रोक लीजिये से और सास छोड़ते हुए अपने कंधों को ढीला छोड़ते अपने कमर को ढीला छोड़ते अपना ध्यान अपने पेरों पर अपने तलवों पर ले जाएं और इन्हें भी ढीला छोड़ते सांस निरंतर लेते रहे गहरी लंबी सांस और इसे रोकने के बाद धीरे धीरे छोड़ते जाए और हर सांस जब भी आप छोड़े अपने शरीर के हर एक भाग को हलका होने दे, धीला होने दे, तरा मुक्त होने दे मासपेशियों को धीला छोड़े, हथेलियों को धीला छोड़े अपने कानों पर ध्यान दे, अपने अंदर की अवास को सुनने के लिए तैयार हो जाए आपके आसपास के वातावरण को महसूस करे और अब अपने अंदर एक नई शांती को महसूस करे देखेगी किस तरह से सब कुछ स्थिर हो चुका है सिर्फ सांस की वजह से आपका शरीर हलका सा उठ रहा है लेकिन पूरा शरीर हर तरीके से स्थिर होता जा रहा है अब कल्प ना करें अपने मन में कि आप किसी ऐसी जगा पर है जो आपको सबसे खुबसूरत लगती है ये कोई ऐसी जगा हो सकती है जहां आप जा चुके हैं या फिर जाना चाहते हैं देखिए कि ये आपके पैरों पर क्या महसूस होता है इस त्रिश्य को अच्छी तरह से देखिए क्या-क्या रंग है यहां कौन है यहां क्या-क्या चीजे हैं यहां जो आपको खुशी देती है किस तरह के खुश्बूए हैं यहां जो आप अपनी नाप में महसूस कर सकते है ऐसी कौन सी मधुर आवाजे है जो आप यहां सुन सकते है जो आपको सुकून दे रही है शान्ती दे रही है अपने चारो और इस वातावरन को महसूस कीजिए और अब यहां पे एक कुने में जाकर आराम से सुखताई तरीके से बैठ चाईए और एक लंबी गहरी सांस लेते हुए देखे कि एक दिव्वे प्रकाश आपको चारो और से पूरी तरह से प्रकाशित करे जा रहा है आप में उर्जा भरे जा रहा है इस खुबसूरत जगह के लिए शुक्रिया अदा कीजिए अपने मस्तिश की इस कल्पना शक्ती के लिए इस मस्तिश का शुक्रिया अदा कीजिए धन्यवाद दीजिए जो सदा आपका ध्यान देता है, आपको नएने, विचार और समाधान देता है आप जिस जगह भी बेठे है इसे याद रखे, आप यहाँ पर कभी भी आ सकते है दिन में कभी भी जब आप और शान्त और आराम दायक स्थिती में जाना चाहें तो आप इस कल्पना को दो बारा अपने दिमाग में ला सकते हैं अपने शरीर में हो रही सारी कतिविधियों को शुक्रिया दा कीचे इतने मास पेशियों को, अपने रक्त को, अपने रिदे को, अपने पेट को, अपने कमर को, पेरों को, हाथों को जिसकी वजह से आप इस जीवन को जी पाते हैं, इसका लाब उठा पाते हैं इंद्रियों का शुक्रिया अदा कीजिए आखों का, कानों का, स्वाद का, महसूस करने की शक्ती का और देखें कि ये शुक्रिया आप और किन चीजों के लिए अदा कर सकते हैं हर वो चीज जिसके लिए आप शुक्र गुजार हैं उसे अपने आखों के सामने आने दीजिए और एक लंबी गहरी सांस लेके इस्थिती को अपने अंदर पूरी तरहा बस जाने दीजिए लेकिन याद रखिए कि आप दिन में कभी भी यहां पर दुबारा जा सकते हैं सिर्फ तीन लंबी गहरी सांस लेने के बाद आप यहां दुबारा जा सकते हैं और अभी हम अपने बहुत एक जीवन में वापस आने के लिए तैयार होते हैं इस सारी खुशी, शान्ती, संपूम्ता को अपने अंदर समाते हुए एक नए उत्सहा और एक नए जोश को अपने अंदर लाते हुए अब हम धीरे धीरे से अपने कलपना से बाहर आएंगे दुबारा अपने वातावरन पर ध्यान दीजिए आप कहां इस समय बैठे हुए है हवा को अपने चेहरे पर महसूस कीजिए अपने पैरों और हाथों को जगाईए अब दोनों हथेलियों को आपस में रगड़िये और इससे अपने आखों पर रखते हुए धीरे से आखे खो लिए एक मन सी मुस्कान चेहरे पर ले आएए और स्वागत है आपका